नमस्कार, बहुत बहुत स्वागत है आपका। आप देख रहे हैं GO vlogs और मैं हूं आपके साथ भास्करानंद डोभाल। एक मेल हथेली हमारे सामने है और हथेली में अगर आप देखेंगे तो आपकी जो मरकरी का पर्वत है, जो बुध का पर्वत है, उस पे जो उंगली है वो इस प्रकार से झुकी हुई दिखाई दे रही है आपकी सूर्य की उंगली की तरफ। आपके अंदर धन कमाने की ललक इसके कारण बनी हुई दिखाई दे रही है। कहीं ना कहीं धन कमाने की ललक आपके अंदर है। यहाँ पे सबसे अच्छी बात है कि आपकी जो मरकरी की उंगली है, जिसे लिटिल फिंगर कहते हैं, अनामिका जिसको हम कनिष्ठा कहते हैं, वो अनामिका उंगली के पहले पोरवे तक शुद्ध रूप में पहुंच रही है। ये अत्यंत श्रेष्ठ मानी जाती है। आप लोग प्रैक्टिकल अगर देखिएगा तो ऐसे लोग आपको व्यापारी वर्ग के लोग ज़्यादा मिलेंगे। व्यापार के गुण ऐसे लोगों के अंदर बहुत अच्छे होते हैं जो कम्युनिकेशन स्किल्स होती है, बड़ी सुंदर ऐसे लोगों के अंदर होती है। आपके अंदर इस उंगली के कारण कम्युनिकेशन स्किल्स बहुत सुंदर हैं, कोई कमी नहीं है। दूसरी बात, ऐसे व्यक्ति जो हैं या तो व्यापारी वर्ग के व्यक्ति मिलेंगे, अगर नौकरी कर रहे हों तो चाहे वो प्राइवेट नौकरी हो चाहे सरकारी नौकरी हो, ज़्यादातर मामले में ऐसे व्यक्ति अधिकारी लेवल के व्यक्ति होते हैं। ऐसे व्यक्ति उच्च वर्ग के व्यक्ति होते हैं, अपने जीवन में श्रेष्ठ होते हैं और सफलतम व्यक्ति होते हैं। क्यों? क्योंकि ये उंगली लंबी है और इसके पहले पौरवे तक पहुंचती है तो व्यक्ति के अंदर एक बहुत खास गुण प्रोवाइड करती है और ये आपके अंदर है। मरकरी के कारण, बुध के कारण अपने बलबूते पर कुछ करने वाला गुण सर्वश्रेष्ठतम स्थिति में आपके अंदर है। यहाँ पे अगर हम देखें, आपकी सूर्य की उंगली जो सूर्य ग्रह द्वारा शासित है, सूर्य पर्वत द्वारा शासित है, ये उंगली पूरी तरह से झुक रखी है, कर्व ले रही है नेचुरल रूप में, प्राकृतिक ढंग से, किसी ने मोड़ा नहीं है, न तो इसकी कोई सर्जरी हुई है, नहीं, प्राकृतिक रूप से जो है ये मिडिल फिंगर की तरफ झुक रही है। आपके अंदर सूर्य के प्राकृतिक गुण हैं। क्या गुण हैं? यश पाने की इच्छा आपके अंदर बहुत अच्छी है, मान प्रतिष्ठा पाने की इच्छा आपके अंदर बहुत तीव्र गति में विद्यमान है, अपने कार्यों में विस्तार पाने की इच्छा हमेशा बनी रहेगी, वो इच्छा जीवंत रहेगी। ये अच्छा गुण है। अब यहाँ पे देखिएगा आप, मैंने जो अपना रिसर्च की है उसके अनुसार बता रहा हूँ। एक तो आपकी जो इंडेक्स की फिंगर है इससे काफ़ी बड़ी है आपकी अनामिका की उंगली, रिंग फिंगर, लेकिन मिडिल फिंगर से छोटी है। शास्त्र कहता है कि ऐसा व्यक्ति यशस्वी होता है। आप यशस्वी होंगे, समाज में मान प्रतिष्ठा पाने वाले, नेम फेम पाने वाले व्यक्ति हैं और कहीं ना कहीं सफलता आपने अपने जीवन में पाई है और आगे भी अपने बलबूते पे, अपने पराक्रम, अपने पौरुषत्व और अपनी लगन और मेहनत के कारण आप सफल होंगे, सफलता की प्राप्ति करेंगे, क्योंकि आपके अंदर रिस्क लेने की क्षमता है, आपके अंदर जोखिम उठाने की क्षमता है और उसमें कहीं डैमेज भी हो जाए उसको सहन करने की क्षमता है, क्योंकि हिम्मती स्वभाव आपके अंदर है। देखिएगा, मैंने अपनी रिसर्च में एक चीज़ पाई है जो आपकी हथेली में बन रही है और लोगों का जो फीडबैक आया है वो भी इसी हिसाब से आया है। हमने देखा है कि जिसकी ये उंगली इसके पहले पोरवे तक पहुंचती हो और ये वाली उंगली इस उंगली से बड़ी हो लेकिन इससे छोटी हो, तो ये जीवन काल में राजयोग को जन्म देती है। हमने पाया है अपनी रिसर्च में 99.9% मामले में ज़्यादातर ऐसा व्यक्ति सरकारी नौकरी या इससे संबंधित क्षेत्र में कार्य करने वाले होते हैं। अगर एक परसेंट किसी परिस्थितिवश ऐसा व्यक्ति सरकारी नौकरी या इससे संबंधित क्षेत्र में कार्य ना पाया हो तो फिर ऐसा व्यक्ति व्यापार की तरफ जाता है और व्यापार में उत्कृष्टता हासिल करता है, व्यापार में अपनी पहचान बनाता है, व्यापार के कारण जाना जाता है। अगर आपके हथेली में ये योग है, आप मेरी वीडियो देख रहे हैं जैसे इनकी हथेली में है और आप सरकारी नौकरी की कोशिश कर रहे हैं तो अपनी कोशिश को और बढ़ा दीजिएगा, अपनी मेहनत को बढ़ा दीजिएगा, हंड्रेड परसेंट आप सफल होंगे और सरकारी क्षेत्र में उच्च अधिकारी बनेंगे। अगर आप एक परसेंट सफल नहीं होते हैं तो फिर व्यापार में जाइएगा, प्राइवेट नौकरी के चक्कर में मत पड़िएगा। व्यापार में उत्कृष्टता मिलेगी आपको और व्यापार के कारण आपकी पहचान बनेगी। और जो जिस व्यक्ति की हथेली में ये योग बनता है वो व्यक्ति अगर प्राइवेट नौकरी करता है तो भी अच्छे खासे पद पे रहता है, अच्छा रहता है, लेकिन जो वास्तव में जो पहचान बन के उभर कर आनी चाहिए थी वो उस प्रकार से नहीं उभरती है। ये योग या तो सरकारी नौकरी, इससे संबंधित क्षेत्र या व्यापार के लिए ही उत्कृष्टता हासिल करवाता है।
अब यहाँ पे देखिएगा, आपकी हथेली में ये पूरी तरह से सीधी है, हल्की झुक रही है ये इस पर्वत की तरफ। ये अत्यंत श्रेष्ठ है। कर्म में विश्वास करने वाला व्यक्तित्व है। जानते हैं भाग्य में कुछ भी लिखा हो, लेकिन जब तक हम कर्म नहीं करेंगे, जब तक हम मेहनत नहीं करेंगे, और वो भी सही दिशा की तरफ, तब तक जीवन में सफल होना बहुत मुश्किल है। तब तब तक भाग्योदय होना बहुत मुश्किल है। अगर भाग्य में जीरो लिखा है तो भी हम अपनी मेहनत के बल पे, अपने परिश्रम के बल पे अपना भाग्योदय करा सकते हैं, अपना जीवन निखार करके इस समाज में ला सकते हैं। लेकिन हमारे अंदर वो काबिलियत है, उसको जानना बहुत ज़रूरी होता है। यहाँ पे अगर देखें, गुरु से शासित जो उंगली है ये पूरी तरह से झुकी हुई है। आप देखिएगा ध्यान से, मैं मिटा लेता हूँ, देखिएगा ये झुकी हुई है ना, पूरी तरह से झुकी हुई है आपकी मिडिल फिंगर की तरफ, और ये गुरु पे बन रही है। ये जुपिटर का माउंट है। और शास्त्र के अनुसार अगर देखा जाए, ये हमारी हथेली में प्रथम आचार्य है, ये देवगुरु बृहस्पति हैं, और इनसे बड़ी किसी की पदवी नहीं है। और जो उंगली इस पे बनती है उसका झुकाव शनि की तरफ हो, भाग्य स्थान की तरफ, तो ये बताती है कि आपके अंदर धार्मिक भावनाएं हैं, ईश्वर में प्रगाढ़ विश्वास है, अपने इष्ट देव के प्रति समर्पित हैं। विषम से विषम परिस्थिति आ जाए, कठिन से कठिन समय आ जाए, तो भी ईश्वर में विश्वास नहीं डगमगाएगा, बना रहेगा। कहीं ना कहीं क्रूरता, निष्ठुरता आपको नहीं छुएगी। दिल के किसी कोने में दया भाव बना रहेगा, साथ में परोपकार की भावना भी रहेगी और ता उम्र चलेगी। दूसरा जन्म भी हो तो भी ये गुण बृहस्पति के आएंगे और अपनी चीजों को कहीं ना कहीं इस संस्कृति को, इस अमूल्य धरोहर को अपने परिवार में भी देंगे। ये भी आपकी हथेली में गुरु की कृपा से दिखाई दे रही है। अब यहाँ पे अंगूठा देख लीजिएगा आप। इच्छा शक्तियां आपकी बहुत अच्छी हैं, तर्क शक्ति भी आपकी बेहतरीन है, लेकिन आपका अंगूठा कह रहा है कि किसी भी काम में जल्दबाजी में डिसीजन नहीं लेना है। जल्दबाजी में लिए गए निर्णयों के कारण पछताना पड़ सकता है, अपना नुकसान कर सकते हैं।
तर्क शक्ति बहुत ज़्यादा है आपकी, आपके साथ तर्क में कोई नहीं जीत सकता है। आप गलत तर्क को भी सिद्ध कर सकते हैं, उसको सही ठहरा सकते हैं, ये काबिलियत आपके अंदर है। यहाँ पे अगर देखेंगे, अब पता नहीं चल रहा है कि वास्तव में अगर ये चिन्ह बन रहा है तो कहीं ना कहीं भावुक किस्म का व्यक्तित्व भी आपके अंदर है। यहाँ पे सुंदर तरीके से देखें, शुक्र पे वर्टिकल लाइनें बहुत अच्छी मात्रा में है। अपने कार्य के प्रति जुझारूपन है, जो कार्य हाथ में लेते हैं जब तक उसकी पूर्ति नहीं होती है, उस काम को पूरा नहीं करते हैं, अधूरा नहीं छोड़ते हैं। कार्य के प्रति जुझारूपन है और ये सबसे अच्छी खासियत होती है व्यक्ति की, सबसे अच्छी चीज व्यक्ति के अंदर यही होती है। हाँ, लेकिन वर्तमान में अगर हम पूरी हथेली को देखें तो छिन्न भिन्न अवस्था में एक दूसरे को काटती हुई रेखाएँ भी दिखाई दे रही हैं। जब बहुत ज़्यादा रेखाओं का जाल हथेली में बनता है तो इसको ठीक नहीं माना जाता है। ये हमारे जीवन पे कहीं ना कहीं नेगेटिव प्रभाव देने का कार्य करती है, इसकी संभावना को बढ़ाते हैं और ये व्यक्ति के वर्तमान समय को ज़्यादा इंगित करती है। ये रेखाएँ देखिएगा, हमारी जो हथेली है ना, उसकी जो नसें हैं, जो कोशिकाएँ हैं, वो हमारे दिमाग से मिली हुई होती हैं और हमारे दिमाग से और हमारे हाथ से जब खून का संचार होता है तो इसके नीचे एक जो है ग्रंथि होती है और इस ग्रंथि से तमाम उंगलियों को, पूरे हाथ को खून का संचार होता है, हमारा रक्त प्रोवाइड होता है। और जब हमारे मन मस्तिष्क पे कुछ चल रहा होता है, वो भी उलझन टाइप की, तो उसकी जो प्रभाव है हमारे हथेली में रेखाओं के रूप में उभर कर आता है। अच्छा चल रहा होगा, पॉजिटिव चल रहा होगा, या जीवन में जो है स्मूथता आ रही होगी, सौभाग्य की प्राप्ति हो रही होगी, तो उस प्रकार की लाइनें आती हैं। उलझन चल रही होगी, तनाव चल रहा होगा, कन्फ्यूजन की स्थिति होगी, तो उस प्रकार की लाइनें आती हैं। या शरीर में कहीं ना कहीं जो है कोई रोग पकड़ रहा होगा, कोई मुश्किलें आ रही होंगी, तो उस प्रकार की रेखाएँ, उस प्रकार का उतार चढ़ाव, उस प्रकार का कलर हथेली में इंगित होता है। बस देखने की ज़रूरत होती है, हल्का सा पहचानने की ज़रूरत होती है और थोड़ी सी रूटीन बदलने की ज़रूरत होती है। जब हथेली में ये रेखाएँ आती है तो कहीं ना कहीं आपका जो रूटीन है वो थोड़ा अनबैलेंस हो जाता है, जिसके कारण ये चीज़ें होती हैं। ये रेखाएँ सबसे पहले मन मस्तिष्क पे प्रभाव डालती है, कहीं ना कहीं हल्के रूप में ही सही, लेकिन उलझन की स्थिति को जन्म देती है।
कन्फ्यूज़न की स्थिति को जन्म देती है, डिसीज़न लेने की क्षमता पे असर डालती हैं और फिर इसका प्रभाव आपकी डेवलपमेंट पे, आपकी प्रोग्रेस पर भी पड़ता है। तीव्र गति से आपका डेवलपमेंट, आपके प्रोग्रेस कहीं ना कहीं बाधित होनी बैठ जाती है। आपके आर्थिक क्षेत्र पे भी इसका प्रभाव पड़ता है। ये धीरे धीरे व्यक्ति को कहीं ना कहीं जो है आर्थिक रूप से कमज़ोर करने का कार्य प्रारंभ कर देती है। ये रेखाएँ बहुत ज़्यादा उभरनी बैठ जाए तो संघर्ष का दस्तक व्यक्ति के जीवन में आ जाती है। व्यक्ति का सामाजिक स्तर थोड़ा ढीला पड़ने बैठ जाता है, आर्थिक रूप से कमज़ोर होने बैठ जाता है, आपके डेवलपमेंट में, आपके प्रोग्रेस में बाधित होने बैठ जाती है, कार्यों में विलंब होने बैठ जाता है, सफलता का स्तर ये गिराने का काम करती हैं और व्यक्ति को रहस्यमय तरीके से उलझा रखती है। न तो व्यक्ति बहुत आगे बढ़ पाता है, न पीछे आ पाता है, कहीं ना कहीं त्रिशंकों की तरह लटका रहता है और इसका प्रभाव आपके स्वास्थ्य पे पड़ता है, धीरे धीरे आपके रिश्तों पर पड़ता है और व्यक्ति को पूरी तरह से ये अपने कब्जे में लेने का कार्य करती है और इसका प्रभाव ढाई वर्षों तक ज़्यादा पड़ता है। अगर फिर भी आप नहीं संभले, आपने अपना रूटीन नहीं बदला, आपने अपने खान पान में थोड़ा सा अंतर नहीं किया, तो ये चीज़ें और बढ़ जाती हैं। फिर पाँच साल तक, फिर साढ़े सात वर्ष तक अपना ज़बरदस्त प्रभाव देती हैं और फिर भी व्यक्ति नहीं संभला तो फिर ये अपने आगोश में पूरी तरह से ले लेती हैं और व्यक्ति का जीवन निरर्थक कर लेती हैं। इनको जीवन से हटाना और नेगेटिव प्रभाव को कम करना बहुत सरल होता है। दो मिनट का योग ध्यान क्रिया और एक प्राकृतिक क्रिया इस चीज को खत्म कर लेती है जड़ से, और व्यक्ति का जीवन सहजता से चलने लग जाता है। इसका उपाय मैं आपको दूँगा, उसको जरूर करिएगा, जादुई तरीके से आपको परिणाम देखने को मिल जाएँगे। यहाँ पे देखिएगा, आपकी हृदय की लकीर अगर देखें सीधा सीधा जो है बृहस्पति से मिलन कर रही है, अत्यंत श्रेष्ठ। केवल अपने स्वार्थ या परिवार के स्वार्थ के लिए नहीं सोचते हैं, बल्कि जो आपका व्यक्तित्व है वो इस प्रकार से है कि सबके लिए सोचने वाला, नॉलेज बहुत ज़्यादा है आपको, प्रदर्शित करते हैं नहीं करते हैं वो बात अलग है, लेकिन नॉलेजेबल व्यक्तित्व है आपका, बुद्धिमान भी हैं आप, तेजस्वी भी हैं, चतुर भी बहुत हैं।
हृदय से प्रेम करने वाले व्यक्ति हैं। साथ निभाने की बात है तो जो आपका साथ निभाता है उसका ही आप अंत तक साथ निभाते हैं। स्वाभिमानी भी हैं और स्वाभिमान के अंदर अभिमान का पुट भी आता, ईगो प्रॉब्लम भी आपके अंदर है, चाहे आंशिक रूप से है चाहे बड़ी रूप में है, लेकिन आपके अंदर ईगो प्रॉब्लम भी है स्वाभिमान के साथ साथ। हाँ, लेकिन निर्मल हृदय का व्यक्तित्व है, निर्मल हृदय का व्यक्तित्व है। आगे भी ये योग कह रहे हैं, चाहे आप व्यापार करें, नौकरी करें, कोई और काम करें, निश्चित रूप से ग्रह अगर अच्छी दशा में आते हैं तो एक श्रेष्ठ जीवन आप व्यतीत करेंगे। यहाँ पे अगर देखें, ये बहुत सुंदर मस्तिष्क रेखा आपके बौद्धिक स्तर को बता रही है, क्रिएटिविटी को बता रही है, क्रिएटिव है, बौद्धिक स्तर बहुत अच्छा है, दिमाग से काम करने वाले व्यक्ति हैं, बुद्धि चातुर्य का प्रयोग करते हैं अपने जीवन काल में और हम ज़्यादातर सकारात्मक सोचते हैं, जीवन काल के लिए भव्य योजनाएँ बनाते हैं, चाहे वो पृथ्वी पर उतर आए ना उतर आए वो की बात अलग है। जीवन की रेखा इस तरह से जाती हुई पीछे की ओर जा रही है। परिवार के प्रति समर्पण की भावना है और निरंतर उन्नति की द्योतक है ये जीवन की रेखा। यहाँ पे जीवन की एक सहयोगी रेखा भी दिखाई दे रही है, भले ही एक रेखा इसको काट रही है जो जीवन में थोड़ा सा जो है तनाव की स्थिति पैदा कर रही है, थोड़ा सा उतार चढ़ाव की स्थिति पैदा कर रही है, थोड़ा सा जो है रहस्यमय चीज़ें भी पैदा कर रही है, लेकिन फिर भी ये अच्छे रूप में है। जीवन में भारी संकट नहीं आएगा, इसको ये हर लेगी। जीवन में बहुत बड़ी मुसीबत नहीं आएगी, उसको ये जो है हरण कर लेगी। उतनी ही मुसीबत आएगी जितना आप झेल सके, उतनी ही प्रॉब्लम आएगी जो आप जो है सहन कर सके, उससे ज़्यादा नहीं। दूसरी बात, अगर नेगेटिव ऊर्जा का प्रभाव खत्म हो जाता है तो आपको दूसरों का सहयोग बहुत अच्छे रूप में मिलेगा। आपके अंदर जो प्रतिभा है, जो तीव्र बुद्धि है, उसका पूरा प्रयोग आप कर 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 पाएंगे, उसको यूज कर पाएंगे। आपके अंदर जो सोचने समझने की शक्ति भगवान ने विशेष रूप से दे रखी है, उसका आप प्रयोग कर पाएंगे। आने वाले समय में इसके कारण आपका व्यक्तित्व अपने आप में अच्छा खासा प्रभावशाली रहेगा और जमीन जायदाद होगी तो हो सकता उससे बड़ा लाभ मिले। लकड़ी वगैरह का कोई काम होगा तो सूर्य के भव्य होने पर, सूर्य के अच्छे होने पे उसमें अच्छा खासा लाभ मिलेगा। कागज का उद्योग होगा तो उसमें लाभ उठाने की संभावना बहुत ज़्यादा यहाँ पे दिखाई दे रही है।
करियर और धन की रेखा इस प्रकार से जाती हुई दिखाई दे रही है, फिर इस प्रकार से है, फिर इस प्रकार से है। ये रेखा थोड़ा सा जो है अनबैलेंस है। जब ये अनबैलेंस होती है तो कहीं ना कहीं करियर और धन के मामले में पूरा निखार नहीं आ पाता है। पूरी अस्थायित्व जो आना चाहिए था, जो व्यक्ति की महत्वाकांक्षा होती है, जहाँ तक व्यक्ति पहुँचना चाहता है, तो वो पूरा निखार, पूरा उभार, पूरा अस्थायित्व में थोड़ी सी कमी दिखाई देती है। यहाँ पे इस प्रकार से एक रेखा इस पे जा रही है, लेकिन पतली है। जैसे जैसे ये स्पष्ट होती जाएगी, कहीं ना कहीं व्यापार के क्षेत्र में उन्नति बहुत अच्छी होगी और जितना ये अच्छी होगी, उन्नति का विस्तार भी उस रूप में आपको देखने को मिलेगा। मस्तिष्क रेखा से एक रेखा हृदय रेखा की तरफ जा रही है। कहीं ना कहीं विद्वता, कहीं ना कहीं सेल्स और मार्केटिंग के गुण भी आपके अंदर अच्छे खासी उभरते हुए दिखाई दे रहे हैं। एक रेखा इस तरह से भी जाती हुई दिखाई दे रही है। जब स्पष्ट होगी तो करियर और धन के मामले में चार चाँद लग जाएँगे, ये निश्चित है। कहीं ना कहीं धन का आगमन अच्छा आएगा, चाहे किसी भी रूप में आए, लेकिन जल्दबाजी में कोई गलत निर्णय नहीं लेना है, उसके कारण स्वयं की डेवलपमेंट को, प्रोग्रेस को अवरुद्ध कर सकते हैं। यहाँ पे अगर अंगूठे के नीचे का भाग देखें तो शुक्र का पर्वत है, बहुत सुंदर है। अपने को सज संवर कर रखना, अपनी पर्सनैलिटी पर ध्यान देना, अपने को मेंटेन रखना, नई चीज़ों के प्रति रुझान रहना, ये चीज़ें बहुत अच्छी रहने वाली हैं। निम्न मंगल और उच्च मंगल देखें, निम्न मंगल थोड़ा सा कभी कभार चिड़चिड़ा स्वभाव का बना सकता है या डिसीजन लेने की क्षमता में असर डाल सकता है, लेकिन उच्च मंगल आपके पराक्रम को बहुत अच्छा बढ़ा रहा है, सुंदर। बृहस्पति देखें, कहीं ना कहीं शनि की तरफ भाग रहा है। परिवार को लेके कुछ चिंताएँ कुछ समय तक रह सकती हैं, संभावना बहुत ज़्यादा है, या पारिवारिक समस्याएँ जन्म ले सकती हैं। थोड़ा सा जो है अपनी रूटीन में थोड़ा हल्का परिवर्तन जरूर करिएगा। यहाँ पे अगर देखें नीचे की तरफ रेखाएँ जा रही हैं, अध्यात्म की तरफ भी रुझान बढ़ेगा, इसकी संभावना है। और जैसे जैसे उम्र बढ़ेगी अध्यात्म के क्षेत्र में बड़ी वृद्धि की और भी जो है ये संकेत कर रही है। लेकिन यहाँ पे देखें तो बृहस्पति अभी साधारण अवस्था में आपकी हथेली में बैठ चुके हैं वर्तमान में।
और इस अवस्था में ये आपके अंदर थोड़ी सी साधारणता दे रहे हैं, सामान्य सा व्यक्तित्व भी देते हुए वर्तमान में दिखाई पड़ रहे हैं, लेकिन हंसमुख स्वभाव बना रहेगा, दयालुता आपके अंदर रहेगी, परोपकार की भावना रहेगी, आर्थिक पक्ष भी बहुत ज़्यादा नहीं डगमगाएगा, ठीक ठाक रहेगा। लेकिन यश की प्राप्ति के लिए, अपने कार्यों में विस्तार पाने की प्राप्ति के लिए, नेम फेम पाने की प्राप्ति के लिए मन में बहुत ज़्यादा झुकाव बना रहेगा। एक स्वतंत्रता और लीडरशिप की चाह रखने वाले होंगे। शनि पर्वत, शनि पे इस प्रकार की लाइनें हैं, इस प्रकार की, मानी स्पष्ट कोई नहीं है और यहाँ पे उभरा हुआ है, गंभीर किस्म का व्यक्तित्व देता है, ये तो अच्छी बात है, लेकिन कभी-कभी बेवजह की चिंताएँ ये देने बैठ जाता है। कभी-कभी कुछ ऐसी चिंताएँ देती हैं, ऐसी वजहें खड़ी करता है जिससे तनाव की स्थिति बनी रही है। ऐसे में व्यक्ति कई बार दुखी सा होता है या जीवन में सब कुछ होते हुए भी खुशियों में थोड़ा कमी आने बैठ जाती है, कार्यों में विलंब होने बैठ जाता है, कार्यों में अड़चन आने बैठ जाती है। ये इस प्रकार से बैठ जाए तो कहीं ना कहीं इस्तेमाल होने की संभावना को जन्म देता है। सूर्य, सूर्य पे लकीरें ठीक ठाक है, स्थिति भी अच्छी बन रही है, लेकिन सूर्य वर्तमान में उस प्रकार की ऊर्जा नहीं प्रोवाइड कर रहा है जिस प्रकार की ऊर्जा प्रोवाइड करना चाहिए। सूर्य थोड़ा सा अगर ऊर्जा अच्छा प्रोवाइड करे तो जीवन पूरा निखर जाएगा, लेकिन यहाँ पे जितना आप प्रयास कर रहे हैं क्या वो वास्तव में सफल हो पाएँगे पूरी तरह से, इसमें ये प्रश्न चिन्ह लगा रहा है। जो आप मेहनत कर रहे हैं, जो आप परिश्रम कर रहे हैं, उसका पूरा श्रेय, पूरा क्रेडिट क्या आपको मिल पा रहा है, ये पूछ रहा है, क्योंकि ये ऊर्जा नहीं प्रोवाइड कर रहा वर्तमान में। जो आपके अंदर क्वालिटी है, जो आपके अंदर योग्यता है, उस तरह से चीज़ें निखर कर आ रही हैं, क्या उभर कर आ रही हैं, आपसे पूछ रहा है। ये ये कह रहा है कि सूर्य क्रिया करिएगा, आप जो व्यापार कर रहे हैं क्या उसमें वो विस्तार, वो फैलाव मिल पा रहा है? आप जो नौकरी कर रहे हैं उसमें वो ग्रोथ मिल पा रही है? क्या आपका जीवन सहजता से, सरलता से निखर करके आगे बढ़ रहा है, आपको रास्ता मिल रहा है? क्या आपके शारीरिक चक्र सूर्य के चक्रों के साथ परस्पर तालमेल में है? आपकी जो शारीरिक स्वास्थ्य है, जो खुशहाली है, जो उत्साह है, जो ऊर्जा है, ये चीज़ें आपके साथ सदैव बनी हुई हैं कि थोड़ा चिंता करनी पड़ रही है। ये कह रहा है कि सूर्य क्रिया आपको करनी है।
बुध अगर देखें, बुध वास्तव में आपका बहुत अच्छा है, मनोवैज्ञानिक के क्षेत्र में माहिर हैं। सामने वाले व्यक्ति को किस प्रकार से प्रभावित करना है ये आप अच्छी तरह से जानते हैं। अगर सूर्य शनि आपका अत्यंत सुदृढ़ अवस्था में आ जाए और व्यापारिक करें तो विशेष लाभ की प्राप्ति आपको होने वाली है। चंद्रमा भी आपका अच्छा है, यात्राओं को भी दिखा रहा है, जीवन में यात्राएं भी आपने की हैं चंद्रमा के कारण, और आगे भी हो सकता है प्रभु कृपा रहे तो सुखद यात्राएं भी होंगी। मानसिक रूप से धीरे धीरे मजबूत होते जाएंगे, कॉन्फिडेंस लेवल और भी आगे बढ़ता हुआ दिखाई दे रहा है। शरीर का हार्मोनल सिस्टम बिगड़ेगा नहीं, जैसे जैसे चंद्रमा अच्छा होगा बढ़े बढ़ता जाएगा, क्रिएटिविटी भी बढ़ेगी। ये भी आपका चंद्रमा यहाँ पे कहता हुआ नजर आ रहा है। यहाँ पे अगर हम देखें कुछ समय तक के लिए कुछ चिंताएं बनी रह सकती है, इस प्रकार की जो है ये बताता हुआ नजर आ रहा है। एक बात जरूर है, राजयोग तो है, चीजें भी बहुत अच्छी हैं, लेकिन नेगेटिव ऊर्जा के कारण और उसका प्रभाव बहुत ज़्यादा भाग्य स्थान पर और शनि क्षेत्र पर पड़ने, सूर्य क्षेत्र पर पड़ने के कारण थोड़ा सा जो वास्तव में प्रोग्रेस होनी चाहिए थी, जो जीवन को वास्तव में निखर करके आना चाहिए था, जो व्यक्तित्व तो बुलंद होना चाहिए था, उसमें कहीं ना कहीं ये रोक लगा रहा है। इसके लिए सूर्य क्रिया, शनि का उपाय और सबसे पहले इस नेगेटिव ऊर्जा का उपाय करना बहुत ज़रूरी है। और जीवन में आप जिस स्थान पे पहुंचना चाहते हैं, अगर उस स्थान पे आपने पहुंचना है तो जीवन को निखार करके रखना है तो नेगेटिव ऊर्जा को अपने शरीर से भगाना है। और इसका बेहतरीन उपाय मैं ऑडियो के माध्यम से लिख करके आपके व्हाट्सएप पे दे रहा हूँ। इस वीडियो में बस इतना ही। एक नई वीडियो के साथ पुनः उपस्थित होऊंगा, तब तक के लिए नमस्कार।